वेल्कम एवरिवन दिस इज मननत ओफिशल यूट्यूब चैनल प्रीवेस यह कुश्चन्स आपको कराए एक टलर का एक्जामिनेशन के जो आपका चैन्डिगड एड्मिस्टेशन के अंडर हुआ लास्ट यह आपका एक्जाम हुआ था 2023 में तो यह काफी आपके लिए यू इस क्वेस्टेशन पेपर के जो जो आपको जीके का क्वेस्टेशन था इंग्लिज के क्वेस्टेशन most probably error को शोड़ कर बाकी आपका जीके इंग्लिज के बाद computer awareness के questions यह हैंने आपको कराए लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा अभी क्या यह देखो बच्चों आप आपके उपर जो burden है वो ज़्यादा है और एक जो मनत official YouTube channel है उसको भी इतना ज़्यादा time आपके लिए नहीं लगा है because आपको पता है within seven days पहले ही बस पता लग पाया और उस time preparation में हम लोग busy थे आपको यह जो वीडियो है guidance के तौर पर काम करने कि आज नाइट में आपको करना क्या है अगर आपने preparation को अपने final draft देना है तो पी ठीक है तो उसमें क्या करोगे आप एक बच्चे का सवाल था जो आपके current affairs होते हैं ठीक है कि बच्चे का सवाल था जो आपके current affairs होते है current affairsक है तो देखो current affairs में हर एक बच्चे को पता है कोई 6 महीने का पढ़के रखता है कोई 1 year का पढ़के रखता है ठीक है लेकिन आज रात रात आपको क्या करना है केवल 3 महीने के revise करने है तीन महिने के ठीक één वच्छों और तीन महिने में भी अगर किसी को लगता है कि तीन महिने का भी उन पास टाइम नहीं लग रहा है वो बिजी है या जिस भी किसी भी तरीके से तो आपको पता है यह आपका जून है जून ठीकैं तो मई के current affairs आप gebrachtने ये बात आप याद रखना ठीक है फोकस करना है इंटरनेशनल नहीं नेशनल करण्ट अफेर्स पर कोशिस यही करना आपकी नेशनल करण्ट अफेर्स को सारा कवर करो ठीक है मई मई के जरूर करने है वैसे अगर आप देखो तो आपको अपरेल मई जून जून नहीं मार्च से आप स्टार्ट कर सकते हो अगर थिरी मंद के तो मार्च अपरेल और मही तीन महीने के बच्चों आपने जरूर करने है ठीक है तो ये बात तो आपकी क्लियर कर दी हमने करण्ट अफेर्स से रेलेटेड ओके किसे आपके करण्ट अफेर्स से रेलेटे कि आपको क्या करना है थी मंद के करण्ट अफेर्स रीड करने है अब बात आएगी जी के जी ऐस की तो जी के जी Years का प्रपरेशन आप लुशन से या जिस भी बुक से कररे हैं वो आप करी रहे होगी इस वीडियो को देखने के बाद आपको पूरा का पूरा पूरा पेपर जो 2023 का है चंडिकर ड्मेंस्टेशन का ठीक है वो एविलेबल होगा और आंसर्स को हम हाइलाइटर से हाइलाइट करके ही पीडियेफ फाइल को आपके टेलिगराम चैनल पर अपलोड करेंगे ठीक है तो आप एक बार जरूर देख लेना लेवल ओफ एक्जामिनेशन लेवल ओफ जैसे मालों आपको से नंबर सीरीज का क्वेशन दिखाई दिया तो आप नंबर सीरीज का क्वेशन को तो कर लो उसके बाद अगर आपको कोई कलेंडर का क्वेशन दिखाई दिया तो अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है तो थोड़ा सा कलेंडर के बारे में पढ़के आपको बोल दिया अब area of triangle बताना अब बच्चों बहुत बच्चों को नहीं पता होगा इसका formula तो आपने क्या करना है वो चीज़ देखके वो चीज़ करके जानी है मतलब आप देख लेना math में question का level क्या है अगर mean mode median कुछ ऐसा पूछा है तो आपने पढ़के जाना है क्यों यह बहुत जाद अलंबी नहीं होने वाली है अब हम इस वीडियो को conclude करेंगे इस बात पर कि current affair आपने तीन महीने के जरूर पढ़ने ठीक है math reasoning computer gk English जो भी है पूरे 100 questions आपके सामने होंगे time नहीं है हमारे पास हम नहीं करा सकते यह चीज़ आपको इतने short time में ठीक है तो 100 questions आप जरूर पढ़ ले around 40 questions तो हम आपको कराई चुके हैं बाकि आप पढ़ सकते हैं तीसरा काम आपने क्या करना है जो भी आपकी preparation हो चुकी है अभी तक उस preparation को ही revise करो ज्यादा attention लेने की ज़रूरत नहीं है जो आप पढ़ चुके हो आप यह सोचके चलो कि आपने बहु and so ever है ना तो उन बातों को अगर कोई सोच के जा रहा है तो paper दे नहीं मत जा हुआ क्योंकि अगर आपका selection होगा तो fair and short होगा और अगर नहीं होगा तो किसी भी तरीके से नहीं होगा ठीक है तो हमारा काम बनता है बस खाली positive vibes लेके जाना होता है exam में तो आपने यही काम कर करना है अगर आपका सब कुछ revision हो चुका है तीन महीने के current फिर मेरी कहने से करने है आपने 100 questions की PDF आपको देखने को मिलेगी exactly आप चेक कर सकते हो किसी बच्चे ने paper दिया होगा तो last year का paper है और last year में भी मैं आपको अगर month बताओं तो I think March या April का 2023 का वो paper है ठीक है तो questions को अभी मैं highlight कर देता हूँ highlight करके PDF scan करके आपको available होगी हमारे telegram channel पर प्लीज उसको जाकर आप पढ़ लेना एक बार ठीक है बाकी exam के लिए हमारी तरफ से आपको message है कि हर एक बच्चा जो मनत official YouTube channel को follow करता है उन सब को best of luck है further information बच्चों जो भी होगी न आपकी वो आपको मन आप से बाते करेंगे तो आप अपनी preparation करो और कल के exam जो आपका round 11 बचे से होने वाला है उसके लिए आप सब को best of luck है तो साथियों इसी के साथ में video आपकी conclude होने वाली है तो आप सब को next video में हम मिलते हैं सब से जो भी information रहीगी आपके साथ share की जाएगी बाकी best of luck for your exam for the post of clerk in women and child development department चंडिगेड administration तो दोस्तों मिलते हैं आप से नहीं video में तब तक के लिए thank you and see you soon